नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel में बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम जिस कंपनी की बात करेंगे वो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। इसने आज ही दोस्तों क्वार्टरली रिजल्ट शो किए हैं और अच्छा खासा डिविडेंड दिया है, ग्यारह रुपये का अच्छा खासा आपको डिविडेंड मिलेगा। और इस कंपनी में बहुत बेहतरीन कंपनी, इस कंपनी में काम कैसा है दोस्तों, कैसे करना है और कैसे यहाँ से रिटर्न्स जनरेट करना है उसके बारे में हम बात करेंगे दोस्तों। जैसे कि आज ये एक परसेंट डाउन किया, नौ रुपये डाउन किया क्योंकि इसने डिविडेंड डिक्लेयर किया, अच्छे रिजल्ट आए, उसके बावजूद भी नीचे को किया है क्योंकि आज इसमें कॉल पुट में दोस्तों बैंक निफ्टी को गिराया गया और ऊपर चढ़ाया गया और उससे काफ़ी पैसा बनाया गया है कॉल पुट में। तो बट जब हम डिलीवरी में काम करते हैं तो दोस्तों इस, इस कंपनी में हम क्या करते हैं दोस्तों, कम कम SHARES खरीदना हम हमें होता है और लॉन्ग टर्म के लिए हमें होल्ड करना होता है। जिस प्रकार दोस्तों हम कैसे जब भी कोई हम अगर जॉब करते हैं दोस्तों वहाँ पे भी एक महीने के लिए हम वेट करते हैं, उसके बाद हमें सैलरी मिलती है। तो वैसे ही दोस्तों हमें जब स्टॉक खरीदते हैं तो वहाँ पे हमें होल्ड करना पड़ता है कुछ टाइम के लिए और जहाँ से हमारे पाँच से दस परसेंट रिटर्न बनते हैं तो वहाँ से रिटर्न बुक करने होते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर प्रॉफिट देखिए आज बात करते हैं दोस्तों जो इसका प्रॉफिट हुए हैं, क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स आए हैं, इसमें जो profit climb climbs 83 percent to R S sixteen thousand six ninety five crore, यानी कि 83 परसेंट के इसने प्रॉफिट शो किए हैं दोस्तों और क्वार्टर फोर रिजल्ट्स और ग्यारह पॉइंट थ्री जीरो का इन्होंने पर शेयर पे अपना डिविडेंड डिक्लेयर किया है। तो जिसके पास अच्छी ह्यूज क्वांटिटीज है उनको डिविडेंड भी मिलेगा और आने वाले टाइम में दोस्तों अच्छे खासे प्रॉफिट्स भी जनरेट करके देगा, क्योंकि ये company number one P S U bank है जहाँ पे सब सारा पैसा लगा हुआ है। सार दोस्तों जो कि क्या है, जो कि जितना भी हमारी इंडिया की पॉपुलेशन है उसमें मैक्सिमम जो अकाउंट्स हैं वो SBI के अंदर आते हैं और SBI के बाद अच्छा खासा अमाउंट है और गवर्नमेंट का बैक्ड है। ठीक है, तो यहाँ से का, काफ़ी अच्छा खासे कॉर्पोरेट लोन्स वगैरह दिए जाते हैं और वहाँ से रिटर्न लिए जाते हैं, इंटरेस्ट लिए जाते हैं। तो उससे क्या होता है दोस्तों, आने वाले टाइम में पैसा बनता है और इस कंपनी को गवर्नमेंट का बैक्ड होता है तो डूबने का भी सवाल नहीं होता। जब भी इसमें कभी भी एन पी एस वगैरह बढ़ते हैं तो इसमें तो इसमें गवर्नमेंट फंडिंग कर, कर देती है। तो बहुत शानदार कंपनी है, अच्छे रिजल्ट्स आने के बावजूद आपको सस्ते दाम में मिल रही है, तो इस, इस स्टॉक पे आप फोकस रखते हैं। चलिए दोस्तों अगर इसके नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो दोस्तों इसके नेट प्रॉफिट देखिए कितने अच्छे बेहतरीन नेट प्रॉफिट है दोस्तों। इसके पहले देखिए दोस्तों अभी इसके जो नेट प्रॉफिट्स निकल कर आए हैं अट्ठारह हज़ार सात सौ सिक्सटी नाइन करोड़ के आसपास, उससे पहले देखिए पंद्रह हज़ार के आसपास थे, उससे पहले पंद्रह हज़ार दो सौ नाइन्टी सेवन के आसपास। तो आपको क्वार्टर, आपको ईयर एंड ईयर देखो प्रॉफिट बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, क्वार्टर एंड क्वार्टर प्रॉफिट बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। ये देखिए देखो छः हज़ार थे दोस्तों, उसका सात हज़ार करोड़ आए, उसका नौ हज़ार करोड़ आए, तो यहाँ पे कंटिन्यूस इंक्रीज ही दिखने को दिखेगा। और दोस्तों अगर हम बात करते हैं इसके रेवेन्यू की, ठीक है, रेवेन्यू देखिए इसके मार्च 22 क्वार्टर में देखिए 74 करोड़ के आसपास थे, जून में 76 करोड़ के आसपास थे और देखिए सितंबर में देखिए चौरासी करोड़ के आसपास हो गए। तो आपको कहीं पे डिप नहीं दिखेगा क्योंकि बहुत बड़ा ज़बरदस्त बैंक है, अच्छा खासा बैंक है। तो रेवेन्यू देखिए इनके बढ़ते जा रहे हैं इक्यानबे हज़ार करोड़, नाइन्टी एट थाउजेंड करोड़, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी और ज़बरदस्त रेवेन्यू निकल के आ रहे हैं इनके। अगर दोस्तों जब हम बात करते हैं प्रॉफिट्स हमने देख लें, इनके रेवेन्यूज़ देख लें, तो अब हमें जो मेन चीज़ होती है जो बैंक और फाइनेंशियल सेक्टर से लगा होता है दोस्तों, वो होता है एनपीए, ठीक है। एनपीए होते हैं जो नेट प्रोविजन होती है दोस्तों, जो हमारा जो पैसा दिया होता है बैंकों ने बाहर लोन के तौर पे, वो रिकवरी होनी भी है नहीं होनी है, क्योंकि बहुत सारा पैसा बैड डेप्ट्स में चला जाता है, उससे क्या होता है प्रॉफिट्स में कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है और प्रॉफिट्स हमारे नीचे गिरते हैं। उससे क्या होता है दोस्तों, उससे प्रॉफिट्स कम गिरेंगे तो शेयर होल्डर को कम पैसा मिलता है, कम रिटर्न्स आते हैं। तो देखिए दोस्तों इनको जो N P A, gross N P A की बात करें तो देखो पिछले साल 3.52 थे, फिर उसका 3.14, अब इनके देखो 2.78। जो एन पी ए है वो डिक्रीजिंग है, प्रॉफिट्स बढ़ रहे हैं, रेवेन्यू बढ़ रहा है और एन पी ए जो है नेट एन पी ए इनके कम हो रहे हैं, ठीक है। और जो नेट एन पी ए देखिए दोस्तों वो भी आपके 77.77% थे, 0.80 थे और 0.67, यहाँ पे भी घटो नीचे को डिसेंडिंग ऑर्डर में दिख रहा है, तो यहाँ पे भी अच्छे खासे एन पी ए हमें कम होते हुए दिख रहे हैं। अब ये दोस्तों हमने जो मैक्सिमम चार्ट लगाया तो ये एसबीआई का मैक्सिमम चार्ट है। देखिए किसी बंदे ने कहीं पे भी इसमें इन्वेस्ट किया है तो दोस्तों उसको आज ह्यूज प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। ये कंपनी लॉन्ग टर्म में पैसा बना के देती है, शॉर्ट टर्म में गिरते रहती है इसमें, क्योंकि निफ्टी का भी पार्ट है और बैंक निफ्टी में भी काम होता है, कॉल एंड पुट भी चलती है, फ्यूचर एंड ऑप्शन भी लगता है, तो इसको बायर एंड सेलर ऊपर नीचे लेके चलते हैं। पर एंड ऑफ द रिजल्ट क्या होता है कि ये स्टॉक ऊपर को ही भागता है। तो जिसने कभी भी देखो 2008 के क्राइसिस में भी जो इसमें निवेशित था उसका पैसा भी बन रहा है, 2020 के जो क्राइसिस में यहाँ पे इन्वेस्ट हो उसका पैसा भी बन रहा है। तो इसमें गिरावटें मिलते रहते हैं, यहाँ से पाँच पाँच दस दस परसेंट आपको यहाँ से पैसा कमा सकते हो। देखो 3% और 5% यहाँ से मंथली आराम से निकाल सकते हो और साल के 50% आप यहाँ से जनरेट कर सकते हो। बस आपको कंटिन्यू वॉच करना है, देखना है कब कहाँ पे प्राइस आ रहा है, कहाँ से आपको पिक करना है और कहाँ पे बाई करना है, कहाँ पे सेल करना है। जहाँ से आप एक बार स्टॉक पे आप काम करने लग जाओगे, धीरे धीरे आपके सिक्स सेंस काम करने लग जाएगी, आपको पता लग जाएगा कहाँ पे रेजिस्टेंस होता है, कहाँ पे सपोर्ट होता है, कहाँ पे बाय करना है, कहाँ पे डिप करना है, कहाँ पे 5% प्रॉफिट बुक करना है, कहाँ पे 10%, तो वहाँ से आप कर सकते हैं। हाँ बस दोस्तों कंपनी में दोस्तों आपके पास सपोज दस हज़ार की कैपिटल है दोस्तों, आप, आप जो रिटेल इन्वेस्टर है, जो छोटे निवेशक हैं, सपोज उनका दस हज़ार की कैपिटल है, उनको तो दोस्तों उनको टुकड़े टुकड़े में लगाना है, कम कम में लगाना है। जब जब बैंक गिरता है तो दोस्तों आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है, तो आपको वहाँ पे पैसा इन्वेस्ट करना और एक फिक्स्ड अमाउंट लगा के चलना है, ठीक है। तो आपका पैसा बनेगा, नहीं तो अन्यथा अगर आप ह्यूज अमाउंट में काम करेंगे, सपोज आपके पास एक लाख रुपये और एक लाख आप हायर प्राइस पे लगा देते हो और उसी के अगले दिन ये पाँच परसेंट या दस परसेंट गिर जाता है, तो आपको गिरावट में खरीदने के लिए आपका पैसा नहीं है, तो आपके पास गिरावट में खरीदने के लिए पैसा नहीं है तो आप स्टक हो जाओगे हो। क्योंकि दोस्तों Stock market में एक राइट कंपनी ढूंढना बहुत ज़रूरी है। राइट कंपनी आपने ढूंढ ली है। राइट कंपनी क्या है दोस्तों? एस एस बी आई एक राइट कंपनी है, क्योंकि पिछले 20 साल से किसी को लॉस देते हुए नहीं आ रही है। और राइट प्राइस दोस्तों होना बहुत ज़रूरी है। अगर राइट कंपनी आप ढूंढ भी लेते हो तो राइट प्राइस होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि राइट प्राइस पर अगर हम हाई प्राइस पे ह्यूज अमाउंट लगा देंगे तो हमारा पैसा स्टक हो जाएगा, होल्ड हो जाएगा, हमें stock market से एग्जिस्ट करना पड़ेगा। तो राइट प्राइस कैसा आएगा? राइट प्राइस तभी आ सकता है दोस्तों आप जब कम कम SHARES उठाएंगे और हर गिरावट पर उठाएंगे और एक लिमिट सेट करके रखेंगे कि इससे ज़्यादा नहीं लगाना है और 5 से 20% वहाँ से प्रॉफिट बुक करना है और दूसरे स्टॉक पे काम करना है। ऐसे आपको एक पोर्टफोलियो बनाना पड़ेगा जहाँ पे आप काम कर सकते हो और वहाँ से अच्छे खासे रिटर्न जनरेट करते हैं। हो सकता है कि कुछ टाइम पे कोई स्टॉक नीचे गिरा हुआ हो, कुछ टाइम पे कोई बढ़ा हुआ हो। तो जब आपको जो स्टॉक बढ़ता है उसको बेचना है और जो स्टॉक गिरा हुआ है उस पर आपको एसआईपी कंटिन्यू करनी पड़ेगी। जैसे आप म्यूचुअल फंड में एसआईपी लगा के भूल जाते हो, उसे बार बार ट्रैक नहीं करते हो, वैसे stock market में भी काम करना है। धीरे धीरे एसआईपी में कम कम गिरावट पे उठाना है और कुछ टाइम के लिए होल्ड करना है। देखो दोस्तों, क्योंकि पेशेंस होना बहुत ज़रूरी है। जिस आदमी का पेशेंस है वही यहाँ से stock market से पैसा कमा सकता है। आपको क्या करना है दोस्तों, आपको धीरे धीरे स्टॉक में एसआईपी करनी है। सपोज ये स्टॉक आज 576 का आसपास, तो 576 आपने वन स्टॉक खरीदा, तो दोस्तों ये अगर पाँच, चार पाँच परसेंट नीचे गिरता तो आपको दो स्टॉक और खरीदने हैं, फिर नीचे गिरता तो तीन स्टॉक खरीदने हैं। ऐसे ऐसे करके आपको दस हज़ार या बीस हज़ार जितना भी कैपिटल है, आपने कैपिटल के अकॉर्डिंगली आपको उसमें इन्वेस्ट करना है। जब ये यू टर्न मारेगा, क्योंकि ये एक अच्छी company, right company, best company है, तो आपको वहाँ पर टेस्ट होगा पेशेंस, आपका टेस्ट होगा जो बंदा होल्ड कर रहा है। जो बंदा यहाँ से होल्ड करेगा, पेशेंस दिखाएगा, उसका पैसा stock market से बनेगा। Stock market बहुत अच्छी है दोस्तों। यहाँ पे जो पैसा होता है दोस्तों, ये एक जरिया है जहाँ से जो कैपिटल ट्रांसफ़र होते हैं, जो इम्पेशेंट लोग होते हैं, इम्पेशेंट लोगों से जो पेशेंट, पेशेंस जिनमें ज़्यादा होता है उनके पास ये पैसा जाता है। तो दोस्तों इस कम, इस कंपनी पे आप नज़र बना के रख सकते हैं। बेहतरीन कंपनी है, शानदार कंपनी है, ऐसी कंपनी मिलेगी नहीं और लाइफ टाइम जीवन भर इस स्टेट बैंक से आप काम कर सकते हैं, यहाँ से पैसा बना सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं दोस्तों अभी जो इन्होंने आपने जो जो इन्होंने प्रोविज़न देखी है दोस्तों, इनकी जो प्रोविज़न पहले की थी सात हज़ार के आसपास प्रोविज़न थे, यानी कि सात हज़ार करोड़ के आसपास के जो इन्होंने लोन्स बांटे थे, इन्वेस्ट रिटेलर को दिए थे, बड़े बड़े कॉरपोरेट लोन्स दिए थे, वहाँ से पैसे की रिकवरी हुई नहीं। उसके बाद देखिए कितने बेहतरीन इन्होंने इसको अपने प्रोविज़न को घटा के पाँच हज़ार पाँच हज़ार सात सौ साठ करोड़ के आसपास किया। अब देखिए दोस्तों तीन हज़ार तीन सौ पंद्रह करोड़, यानी कि बहुत बेहतरीन, कम से कम इन्होंने धीरे धीरे क्या है अपने बैड डेब्ट्स को कम कर रही है और हो सकता है इन तीन हज़ार करोड़ में से कुछ की रिकवरी हो जाए। तो इससे क्या हो गया, कंपनी को बहुत फ़ायदा होता है, शेयर होल्डर्स को बहुत फ़ायदा होता है और शेयर रॉकेट की तरफ भागता है। तो आने वाले टाइम में दोस्तों, क्योंकि इस स्टॉक में देखो दोस्तों ये अच्छी कंपनी है, ब्लू चिप कंपनी मान सकते हो। पीएसयू बैंक में अगर आप जाओगे तो एसबीआई से बेहतरीन कंपनी आपको कोई भी नहीं मिलेगी। तो बेहतरीन कंपनी, इस कंपनी में अच्छा खासा आप काम कर सकते हो। ईपीएस की बात देखो दोस्तों, इसकी अर्निंग पर शेयर देखो, पहले इसकी जो अर्निंग पर शेयर निकल के आ रही थी दस रुपये के आसपास थी, उसका पंद्रह अट्ठारह, धीरे धीरे ईपीएस आपको पर शेयर में अट्ठारह पॉइंट सेवन रुपये का फ़ायदा हो रहा है। तो यहाँ पे भी आपको ग्रोथ दिख रही है।
आपको भी यहाँ पे भी ग्रोथ दिख रही है दोस्तों, तो इस कंपनी में आप नज़र बना के बना के रख सकते हैं। तो बेहतरीन कंपनी स्टॉक stock market में दोस्तों, ऐसी कंपनी आपको मिलेगी नहीं जिस पे आप लाइफ लाइफ टाइम काम कर सकते हैं। सारे रिजल्ट्स इनके सारे अच्छे होते जा रहे हैं। तो आप क्या कर सकते हो दोस्तों, इस पर अपना फोकस बना के रखिए, यहाँ से अच्छे खासे रिटर्न जनरेट करिए और आने वाले टाइम में आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब भी कीजिएगा। धन्यवाद।